क्या प्रेग्नेंसी में केसर पीने से या नारियल खाने से या फल फ्रूट खाने से या बदाम खाने से घी खाने से क्या बच्चा गुरा होता है वेल आपको लग रहा हूगा मैडम को आज ये क्या हुआ मैडम ये सब क्यों बता रही है मैं गाइनेकलोजिस्ट हूँ, मैं सरफ मा ने, मैं बच्चे को भी देखते हूँ जब डिलिवरी होती है मैं तीन दिन तक जब तक वो मा हॉस्पटल में रहती है, अगर सिजरेन हुआ है तो नॉमल डिलिवरी तो एक दो दिन रहती है तब तक मैं देखती हूँ बच्चे को यह लोग कैसे हंडल करते है अच्छा शुरू के जो 9 महीने होते हैं प्रेग्नेंसी डिलिवरी से पहले जो 9 महीने होते हैं उसमें पेशन्ट को जो नारियल और केसर पिलाना शुरू करते हैं जब लास्ट के कुछ हफते बाकी होते हैं एक महीने बाकी होता है तो पेशन्ट आते हैं पेट दर्ड हो रहा है क्या खाया वो केसर का दूद पी लिया था वो फ्रूट्स ज्यादा खा लिये थे हल्दी वाला दूद पी लिया था या फिर बहुत ज़्यादा भर-भर की घी के लड़ू खा रही हूँ, अजवाइन खा रही हूँ, यह सब क्यों देते हो? पहली बात तो आपको ऐसा लगता है कि शाद इससे डिलिवरी में हेल्प मिलेगी, क्योंकि केसर से या अजवाइन से दर्चाल हो जाते हैं, तो उसको प्लीज मत करो, अपने आप नाचुरल लेबर पेन साने दो, दूसरी चीज अगर आपको लगता है घी पीने से नॉमल डि से बच्चे के कलर पर कोई फरक ने पड़ता, पहली बात तो बच्चा गोरा है या काला, यह कैसे डिसाइड होगा, यह आपकी जीन से डिसाइड होगा, क्योंकि आप अगर आपकी जीन में अगर मिलेन पिगमेंट जादा है, तो बच्चे में भी वो आएगा, आपने जादा गई दूसरी फैमली की, तो कहीं न कहीं वो जो चेंजिस आते हैं जीन के, जो इनहरेट होते हैं इधर उधर से, वो बच्चे के अंदर दिखते हैं, अभी छोटी फैमली होती है, उसके बावजू देखा गया, कि दो बच्चे भी होए तो एक काला एक गोरा है, उस आपकी बॉडी में रंग लाता है, यह आपको सनलाइट से बचाता है, सनलाइट के अंदर जो यूवी रेज होती है, जो अल्ट्रा वाइलेट रेज है, उससे आपको बचाता है, इसलिए आपने देखा होगा, शकिन का कैंसर है, ने कि चमड़ी का कैंसर हमारी कंट्री में जहां काले लोग और भूरी लोग रहतें, वहाँ कम है। गोरी लोगों में यह ज्यादा common है। बच्चे के पैदा होने के बाद आप बच्चे की स्किन का ध्यान रखिए। पहली बाद तो बच्चा जिस कलर में पैदा होता है, वो साल भर में चेंज होता है। क्यों? क्योंकि उसके उपर जो एक्स्टा बाल होते हैं, जिसको हम लैनुगो बोलते हैं, उसके उपर जो म्यूकस की लेर होती है, जो एक चिपचिपा सा वाइट कलर का पदार्त होता है, जिसको हम वर्निक्स के जियो सा बोलते हैं, वो बच्चे को अंदर प्रोटेट करता ह अच्छा का सा पानी होता है, तो इसके वेज़े से बच्चे की स्केन ड्राइ हो सकती है, especially वहाँ पर जहाँ पर atmosphere में dryness बहुत है, तो definitely बच्चे की dryness को हटाने के लिए मालिश करनी चाहिए, बच्चे की muscles अच्छी होती है, बच्चा relax होता है, बच्चा खुश होता है, बच्चे की gas निकलती है, पेट पर मसाज करनी करते हैं, वही जैसे adults का होता है, इसी तरह से बच्चे की मसाज किसे में थोड़ी कसरत हो जाती है, बच्चे की joints थोड़ी सपल हो जाते हैं, तो जो भी आप oil यूज कर रहे हैं, चाहिए वह कोई massage oil हो, जो medicated oils आते हैं, या फिर olive oil हो, या coconut oil हो, या even सरसों का तेल हो, आप इसको अच्छे से massage करिए, बच्चे की skin के उपर जो dirt जमती है, जो कच्रा जम जाता है, या जो भी है, बच्चा atmosphere में के touch में आया है, बच्चा potty करता है, बच्चा दूद पी के उल्टी करता है, वो सारी गंदगी निखलेगी, बच्चे की skin अच्छी होगी, बच्चे की जो folds हैं, बच्चे को खुद को clean करना नहया आता, बच्चे की naabhi, बच्चे के folds, बच्चे के पैरों पर थोड़ा fat होता है, बच्चे की हिप्स, बच्चे की घुटनों के पीछे जो फैट है, वहाँ पर अच्छे से आप क्लीन करके उसको मसाज करें, नहलाते समय ध्यान रखें, बच्चे को बहुत ज़्यादा गरम पानी से ना नहलाएं, चाहे जित्ती भी ठंड हो, बच्चे का जो पानी आप गरम पर्फ्यूम्ट सोप ना लगा है, जो आप खुद के लिए यूज करते हैं, वैसे भी अपने वीडियो में बताते हूं, जितने भी पर्फ्यूम्ट सोप आते हैं, जो जबरदस्ती आपकी बॉड़ी में फ्रेग्रेंस लाते हैं, वो नहीं यूज करने चाहें, क्योंकि उ महंगी है, पर उसमें अक्चुली क्वांटिटी भी बहुत कम यूज होती है, क्योंकि वो मेडिकेटिड प्रॉडट्स हैं, और अच्छी कंपनी के बनाईवे प्रॉडट्स हैं, तो जो आप इतना सारा ओईल ले रहे हैं, आपको सरफ इतना सा शाद एक ड्रॉप ही काम हो यह प्राक्टिकल चीज है जो कहीं, किसी किताबों में लिखी है, कि जब बच्चा पॉधी करता है या toilet करता है उसका diaper गिला होता है उसका जो एरिया आप उसको जो जनाटल एरिया आप उसको powder ना लगाए पाउडर लगा कर आपको लगता है कि आप ने उसको खुश्बुदार कर दिया और ड्राय कर दिया नहीं, powder उस area को और ज़्यादा irritate करेगा, क्योंकि folds के अंदर powder घुस जाएगा, और ज़्यादा rashes बनेगे, तो it is better कि आप उसको clean करें, toilet पूरा अच्छे से clean कर दें, जो urine से उसका staining हो रहा है, smearing हो रहा है, वो clean कर दें, smell निकल जाएगे, उसका आप moisturize करें, moisture करने के बार आप diaper पहना है, कोशिश करें, diaper यूज करें, क्योंकि आजकर जितने भी अच्छे company के diapers आए हैं, वो बच्चे को clean रखते हैं, बच्चे की skin को dark नहीं होने देते हैं, साथ ही अगर आप बच्चे को बाहर लेके जा रहे हैं, तो जैसे आप sunscreen यूज करने हैं, वैस बच्चे को दही से नहलाते हैं, उप्टन बनाते हैं, मैंने खुद की अपनी डॉटर जो मेरी इंगलें में पैदा हुई थी, उसको खुब उप्टन लगाया था, कारण ये था कि इतने सारे बाल थे, और मुझे लगता था लड़की है, बदा लिए कुछ बच्चे बच् होती है, you have to be very careful, जब आप उसको रगड रहे हैं, और डेफिनेटली उससे बच्चे के कॉंप्लेक्शन तो नहीं, बच्चे के स्किन पर फरक पड़ेगा, और जो एक्स्टा बाल और एक्सेस वर्निक्स और चिपका वर रहता है, जो unwanted आपके स्किन की जो ऊपर की चीज़े वो सारी निकल जाएंगी, तो that's it guys, इतना ही मुझे आज बताना था कि बच्चे की स्किन पर जादा खिलवार ना करें, जब रतिस्ती काजल वाजल ना लगाएं, उसको सुन्दर दिखाने के लिए, नजर से बचाने के लिए, उसको साफ सुत्रा रखें, साफ सुत्रे कप अबल ध्यान रखना जरूरी है,